एक फ़्लाइट जो कि रनवे पर दौड़ रही है और टेक ऑफ़ करने वाली है, अचानक से उसको रोका जाता है और रोकने के बाद उस फ़्लाइट के अंदर से दो पैसेंजरों को उतार लिया जाता है। पुलिस उन पैसेंजर को अपने साथ ले जाती है। आखिर कौन थे वे पैसेंजर और क्यों उनको इस तरह से चलती हुई फ़्लाइट से रोका गया था? पूरी सच्चाई जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जीतू सौरौत। आप लोग देख रहे हो तिरछी बात चैनल। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और पेज को फॉलो करना ना भूलें। आज की जो घटना है, ये 16 अगस्त 2016 की है। लखनऊ के एयरपोर्ट से एक फ़्लाइट टेक ऑफ़ करने वाली होती है, वो रनवे पर दौड़ रही है और दौड़ने के साथ साथ ही वो टेक ऑफ़ करने वाली ही है। उसी समय पर जो एयरपोर्ट के कर्मचारी हैं, उनको निर्देश मिलते हैं कि भाई इस फ़्लाइट को रोका जाए। होता भी यही है, फ़्लाइट को रोका जाता है और रोकने के बाद वहाँ पर पुलिस आती है और पुलिस आने के बाद उस फ़्लाइट के अंदर चढ़ती है और चढ़ने के बाद वहाँ से दो पैसेंजर को अपने साथ उतार लेती है। अब वो दो पैसेंजर कौन? उनमें से एक का नाम होता है इमरान और दूसरे का नाम होता है जितेश। इमरान और जितेश नाम के दो पैसेंजर को चलती हुई फ़्लाइट से उतार लिया जाता है। उसके बाद जो फ़्लाइट है वो वहाँ से रवाना हो जाती है। वो फ़्लाइट जा रही थी लखनऊ से बॉम्बे। इसके बाद सवाल आता है, आखिर ये दो लोग कौन है और क्यों इनको इस तरह से चलती हुई फ़्लाइट से उतारा गया है? तो इस चीज़ को जानने के लिए हमें कहानी के पूरे किरदारों को जानना ज़रूरी है। इस कहानी के अंदर चार किरदार हैं जिनका मुख्य रोल है। एक तो इमरान, दूसरा जितेश और तीसरा एक लड़की है जिसका नाम है नीतू और चौथा जो लड़का है उसका नाम होता है संदीप। ये चार लोग होते हैं जो कि मिलकर कुछ किडनैपिंग करते हैं और किडनैपिंग भी कुछ ऐसी जिसमें कुछ ज़्यादा बड़ी रकम वो लोग नहीं मांगते हैं, इतना मांगते हैं जितना कि किडनैप करने वाले के परिवार वाले दे सके। और उसके बाद जैसे ही पैसे मिलते हैं तो उसके बाद उस व्यक्ति को छोड़ दिया जाता है और इसी तरह से इनका काम चल रहा था। अब इन सभी लोगों से थोड़ा सा आपको इंट्रोड्यूस करा देता हूँ। सबसे पहले बात आती है इमरान की। इमरान एक बॉडी बिल्डर है जो कि फ़िल्मों में काम करना चाहता है और कई बार फ़िल्मों के सेट पर जो एक्टर वगैरह आते हैं तो उनकी सिक्योरिटी भी किया करता है, यानी कि सिक्योरिटी में जो बाउंसर वगैरह होते हैं तो उनमें इमरान वहाँ पे काम भी किया करता है। दूसरा है जितेश, जिसको काफ़ी जल्दी से अमीर बनना था और इसी वजह से वो इस तरह का काम किया करता था। तीसरा संदीप। संदीप एक रियल एस्टेट कंपनी में काम करता था और उस कंपनी के जो पैसे थे वो कंपनी वाले लेकर भाग गए थे। अब इसके बाद जिन लोगों ने संदीप को पैसे दिए थे वो उसके पीछे लगे हुए थे, तो इस वजह से संदीप को पैसों की काफी ज्यादा जरूरत थी। अब चौथा किरदार जो है वो है एक लड़की जिसका नाम है नीतू। नीतू बेसिकली एक ठग है जो कि लोगों को ठगा करती है और ठगने का तरीका बड़ा ही अनोखा, बड़ा ही अटपटा है। वो लोगों के बारे में पहले पूरे के पूरे डिटेल निकालती है और डिटेल निकालने के बाद उनके पास जाती है महिला आयोग बन के, यानी कि महिला आयोग में वो किस तरह से जुड़ी हुई है और उसको पता है कि घर के अंदर किस तरह का कलेश चल रहा है।
ऐसा करने के बाद वो उन लोगों से पैसे भी ऐंठ लिया करती है। तो यहाँ पर चारों के चारों किरदार ऐसे होते हैं जो पैसों के लिए काफ़ी ज़्यादा लालची थे और लालच ही किसी भी क्राइम को जन्म देता है। तो यहाँ से इन्होंने अपनी एक टीम बनाई और टीम बनाने के बाद ये लोग सोचते हैं कि भाई कुछ ना कुछ किया जाए और कुछ ऐसा किया जाए जिससे पुलिस को हम पे शक भी ना हो और हमारा काम भी अच्छी तरह से चलता रहे। अब इसके बाद अपना जो काम है उसको ये स्टार्ट करते हैं। ये कुछ ऐसे लोगों को चुनते हैं उत्तर प्रदेश के अंदर जिनके पास पैसे होते थे, यानी कि वो पैसे देने में सक्षम थे और उसके बाद उन लोगों का वो पूरी तरह से डिटेल निकालने के बाद किडनैपिंग कर लिया करते थे। इसी तरह से काम चल रहा था, लेकिन बीच में कुछ ऐसा होता है कि दो चार किडनैपिंग ऐसी हो जाती हैं जिनमें उन लोगों को थोड़ा लॉस होता है, वो भी संदीप की वजह से। तो उसके बाद इमरान और जितेश आपस में बातें करने लगते हैं कि भाई संदीप अच्छी तरह से काम नहीं करता और इसी वजह से किडनैपिंग के धंधे में थोड़ा सा लॉस हो रहा है। तो आप लोग समझ सकते हो किस तरह की विचारधाराएँ रही होंगी उन लोगों की, जो कि ये कह रहे थे कि किडनैपिंग के धंधे में लॉस हो रहा है। अब इसके बाद जो सभी टीम मेंबर हैं वो आपस में बातें करते हैं। बातें करने के बाद अपने जो भी उनके गिला शिकवा उनको सॉर्ट आउट कर लेते हैं और उसके बाद फिर से अपने किडनैपिंग के काम को जारी रखने लगते हैं। अब यहाँ पर ऐसे ही करके कुछ दिन बीत जाते हैं और इसी दौरान वो लोग एक और किडनैपिंग का प्लान करते हैं, जो कि लखनऊ के जल विभाग का एक इंजीनियर था, जो कि काफ़ी पैसे वाला उनके हिसाब से था, यानी कि वो काफ़ी ज़्यादा पैसे वाला था। उसने इधर उधर थोड़े बहुत घोटाले करके भी पैसे जमा किए हुए थे। अब इसके बाद वो लोग उसकी पूरी डिटेल निकालते हैं और डिटेल निकालने के बाद जो नीतू होती है वो उस इंजीनियर से मीठी मीठी बातें फ़ोन पर करने लगती है और कई दिनों तक ये सिलसिला चलता रहता है। इसके बाद एक दिन आता है और एक दिन जितीसा उस इंजीनियर को बता दी है कि मैं लखनऊ आई हूँ, लखनऊ में हजरतगंज के एक रेस्टोरेंट पर मैं बैठी हुई हूँ, तो आ जाओ साथ में खाना वाना खाएँगे। तो इसके बाद जो इंजीनियर होता है वो वहाँ पर आ जाता है और आने के बाद देखता है कि उस नीतू के साथ में तीन शख्स और है। तो नीतू उसको इंट्रोड्यूस कराती है कि ये मेरे दोस्त हैं और उसके बाद वो सभी लोग वहाँ पे खाना खाते हैं। खाना खाने के बाद जो वो इंजीनियर होता है वो उस नीतू को और उसके चारों दोस्तों को अपनी स्कॉर्पियो में बिठाकर वहाँ से ले जाने लगता है। अब उसके बाद जैसे ही वो लोग गाड़ी में बैठते हैं तो जो इंजीनियर था वो तो गाड़ी चला रहा था, साइड वाली सीट पे नीतू बैठी हुई थी और पीछे वो तीनों लोग बैठे हुए थे। और उन पिछले वाले तीनों में से एक जन अपने हथियार को तान देता है उस इंजीनियर के सामने और उसे कहता है कि अब तुम्हारा किडनैप हो चुका है। तो उसके बाद वो लोग लखनऊ से इलाहाबाद उसको ले आते हैं। वहां पर उनके जानने वाले कुछ लोग थे जो कि इस तरह की किडनैपिंग में उनका साथ दिया करते थे, तो उनके यहाँ पर उस इंजीनियर को रखा जाता है, एक कुर्सी से अच्छी तरह से बांध दिया जाता है। इसके बाद टाइम आता है पैसे मांगने का, तो वो लोग सोचते हैं कि भाई इंजीनियर है, काफी सारा पैसा इसके पास होगा, तो इससे दो करोड़ की फिरौती मांग लेते हैं।
तो यहाँ पर वो लोग इंजीनियर को बताते हैं कि अगर तुम्हें अपनी जान प्यारी है तो तुम हमें दो करोड़ रुपए इस बैंक अकाउंट में डाल कर दे दो। यहाँ पर जो इंजीनियर होता है वो तभी बोलता है कि आप लोगों को कोई गलतफहमी हुई है, मेरे पास इतना पैसा नहीं है। तो उसके बाद जो किडनैपर होते हैं वो उससे कहते हैं कि भाई तेरे पास इतना पैसा कैसे नहीं है, तू इंजीनियर है और बहुत ही ज़्यादा पैसा तुमने गबन किया है। यहाँ पर जो अब तक इंजीनियर था वो उनको बताता है कि भाई मैं इंजीनियर तो नहीं हूँ, मैं एक छोटा सा क्लर्क हूँ और जो कि जल विभाग में काम करता हूँ और इतने पैसे मेरे बस की बात नहीं है। तो उसके बाद वो लोग थोड़ा सा इसकी छानबीन करते हैं, तो जल विभाग में फ़ोन भी किया जाता है, उनसे पता किया जाता है कि भाई ये शख्स यहाँ पर किस पोस्ट पर है। तो उनको पता लग जाता है कि भाई ये इंजीनियर नहीं है, यहाँ पर ये एक बाबू है और इसके पास इतने पैसे नहीं होंगे। तो फ़ौरन वो लोग अपनी डिमांड को बदल देते हैं और उससे कहते हैं कि भाई दो करोड़ तुम्हारे पास नहीं है तो ऐसा कीजिए कि हमें दस लाख रुपए इस बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करा दीजिए अगर आपको बचना है तो। उसके बाद वो अपने एक दोस्त को फ़ोन करता है, दोस्त को फ़ोन करने के बाद उससे कहता है कि भाई इस तरह से मैं फंस गया हूँ और मेरे लिए दस लाख रुपए का इंतजाम कीजिए और इस अकाउंट में डाल दीजिए। अब यहाँ पर जब उनको ये पता नहीं चला था कि ये जिसको हमने किडनैप किया है ये एक क्लर्क है, इंजीनियर नहीं है, तो उससे पहले दो करोड़ रुपए की जब बात चल रही थी कि भाई दो करोड़ रुपए इसे फिरौती के लिए मांगने हैं, तो वो आपस में चारों लोग एक दूसरे को फंसाने की, एक दूसरे के पीछे साजिशें बुन रहे थे, एक दूसरे को जान से मारने की। वो किस तरह से? सबसे पहले नीतू आती है, नीतू आकर कहती है कि भाई ये मुझे काफी ज्यादा परेशान किया हुआ है। तो इस फिरौती के बाद यानी कि जब दो करोड़ रुपए आ जाएं तो उसके बाद इस व्यक्ति के साथ इसको भी मार देना, क्योंकि उन्होंने प्लान बना लिया था कि जो ये क्लर्क है ये उनको अच्छी तरह से जान पहचान गया है, चारों के चेहरे भी देख लिए हैं और कई दिनों से नीतू से बात भी कर रहा है, तो वो एक विटनेस बन चुका है। तो अब इसको जान से मारना, यानी कि जैसे ही पैसे आ जाएंगे तो उसके बाद इसको जान से मार दिया जाएगा। तो यहाँ पर नीतू आती है, नीतू आने के बाद कहती है कि भाई इसके साथ में इस संदीप को भी मौत के घाट उतार देना, क्योंकि इसने मेरा जीना हराम कर रखा है, और साथ में इसको भी मार देना। वहीं थोड़ी देर बाद जो संदीप है वो आता है और आकर के इमरान से कहता है कि भाई इमरान, इस नीतू ने मेरा जीना हराम कर रखा है, शादी ब्याह का मामला भी है और ये मेरे गले पड़ी हुई है, तो इसके साथ में इस नीतू को भी निपटा देना। फिर उसके बाद उस इमरान के पास वो जितेश आता है और जितेश आकर के कहता है कि भाई इन दोनों के चक्कर में कई बार तो गड़बड़ हो चुकी है और अगर ऐसे ही चलता रहा तो ये दोनों की वजह से हम लोग फंस जाएंगे और हम दोनों को पुलिस पकड़ लेगी। तो अच्छा यही होगा कि इसके साथ इन दोनों को भी मौत के घाट उतार दिया जाए। अब इन सभी बातों को सुनने के बाद डिसाइड होता है कि यहाँ पे जो पांच लोग हैं, यानी कि चार तो किडनैपर और एक वो जिसका किडनैप हुआ है, तो उनमें से तीन लोगों को मौत के घाट उतारा जाएगा, जिसमें नीतू, संदीप और वो जिसका किडनैप हुआ है जो कि एक क्लर्क है, पहले उसको इंजीनियर समझा गया था। तो इसी तरह से साजिशों का जाल बुना जा रहा था। अब उसके बाद उस कमरे में सभी लोग इकट्ठा होते हैं जहां पर उस इंजीनियर को बांध के रखा था। वहां पर जाने के बाद सभी लोग इकट्ठा होते हैं ये देखने के लिए कि भाई पैसे कब तक आएंगे। तो थोड़ी देर के बाद संदीप के फ़ोन पे एक मैसेज आता है जिसमें ये सुनिश्चित हो जाता है कि संदीप के बैंक अकाउंट में दस लाख रुपए आ चुके हैं। यानी कि जो किलर को उन्होंने किडनैप किया था, उसके दोस्त ने उसके अकाउंट में दस लाख रुपए डलवा दिए हैं। अब बारी आती है फैसले की, यानी कि फैसले की घड़ी है भाई किसको मरना है और किसको ज़िंदा रहना है। तो यहाँ पर इमरान अपनी पिस्टल को निकालता है और निकालने के बाद उस क्लर्क के ऊपर तान देता है। क्लर्क सामने बैठा हुआ है, कुर्सी से बंधा हुआ है और उसके साइड में नीतू खड़ी हुई है। तो इसके बाद इमरान अपनी पिस्टल को निकालने के बाद उस क्लर्क के माथे पर तान देता है। जैसे इमरान उस पिस्टल को तानता है, जो वो क्लर्क होता है, वो अपनी आँखें बंद कर लेता है और सोचता है कि भाई अब तो मेरा अंतिम समय आ गया है, यानी कि मैं मरने वाला हूँ। और उसके बाद एक गन शॉट की आवाज़ सुनाई देती है और उसके बाद वो जो क्लर्क होता है, वो अपनी आँखें खोलता है। वो देखता है कि सामने जो लड़की है, जिसका नाम नीतू है, वो पड़ी हुई है और उसके सर से खून निकल रहा है। यानी कि इस बार जो इमरान है, उसने गोली उस क्लर्क को नहीं मारी, बल्कि नीतू को मार दी है। अब उस रूम के अंदर केवल चार लोग बचे हुए थे। इसके बाद इमरान संदीप को बंदूक की नोक पर लेकर उस कुर्सी पर बैठा देता है, जहाँ पर वो क्लर्क बैठा हुआ था और क्लर्क को वहाँ से खोल दिया जाता है। संदीप को वहाँ पर बैठाने के बाद उसके सर में भी गोली मार दी जाती है। अब यहाँ पर जो वो क्लर्क था, यानी कि जिसका किडनैप हुआ था, वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है इन सभी चीज़ों को देखकर, क्योंकि एक ऐसी चीज़ है जिसको देखने के बाद अच्छे अच्छे के होश उड़ जाते हैं। अपने आँखों के सामने मर्डर होते हुए देखना ये एक बहुत ही दहशत भरी बात होती है। तो इस वजह से जिसको किडनैप किया गया था वो एकदम से बेहोश सा हो गया था, बदहवास सा हो गया था, उसको कुछ समझ नहीं आया था आखिर ये हो क्या रहा है। तो यहाँ पर जो इमरान होता है वो अपनी जेब से तीन हज़ार रुपए निकालता है और उस क्लर्क को देता है और कहता है कि तू यहाँ से भाग जा, तेरी ज़िंदगी में बख्श रहा हूँ और बदले में हमें केवल ये चाहिए कि तुम हमारी ये कहानी कभी भी पुलिस को नहीं बताओगे। यानी कि कभी ना कभी तो पुलिस को पता चलेगा कि भाई तुम्हारा किडनैप हुआ था, तो उस टाइम पर तुम हमारी ये कहानी, हमने किसको कैसे मारा और कहाँ पर मारा, तो ये सब कुछ चीज़ आप पुलिस को नहीं बताओगे। तो उसके बाद जो क्लर्क था वो वहाँ से भाग जाता है और भागने के बाद अगले दो तीन दिन तक वो यही डिसाइड नहीं कर पाता कि मैं पुलिस को बताऊँ या नहीं बताऊँ। वहाँ पर उन दोनों की लाश, यानी कि जो संदीप है और नीतू है, उन दोनों की लाश के चेहरे को अच्छी तरह से बिगाड़ा जाता है और इलाहाबाद के अलग अलग कोनों में फेंक दिया जाता है ताकि पुलिस उनको पहचान ना सके। वहीं पर साथ ही साथ संदीप के पॉकेट से उसका एटीएम कार्ड निकाला जाता है, जिसको इमरान अपने पास रख लेता है पैसों को यूज़ करने के लिए, क्योंकि जो पैसे थे वो मोस्टली संदीप के अकाउंट में ही डलवाए जाते थे। किसी भी किडनैपिंग को अगर ये प्लान करते थे तो उसके बाद संदीप के अकाउंट में वो पैसे डलवाए जाते थे। इसके बाद पुलिस को वो दो लाशें मिलती हैं जिनका चेहरा बिल्कुल पहचान में नहीं आ रहा था, लेकिन कुछ और ऐसी चीज़ें थी जैसे मोबाइल फ़ोन हुए या कोई आईडी कार्ड, उनकी मदद से उन दोनों को पहचाना जाता है। पहचानने के बाद पता चल जाता है कि ये संदीप है और ये नीतू है और ये ऐसे ऐसे उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं।
और वहीं पुलिस छानबीन करती है कि इनको अंतिम बार मतलब कि लास्ट समय पर कहाँ पर देखा गया था और पुलिस की तहकीकात से पता चल जाता है कि इलाहाबाद में ही दो व्यक्ति हैं, उनके घर पर ये लास्ट बार देखे गए थे। तो उन दोनों को उठाया जाता है। उठाने के बाद जो पूरा के पूरा मामला है वो पुलिस के सामने आता है। वहीं से उस क्लर्क के बारे में भी पता चलता है जिसकी किडनैपिंग हुई थी। तो उसको पुलिस बुलाती है। बुलाने के बाद उसे पूछताछ करती है कि आखिर तुम्हारे साथ कैसे कैसे हुआ और तुमने इन दोनों को इस तरह से देखा था या नहीं। उसके बाद जो वो क्लर्क है वो अपने होशो हवास में आता है और आने के बाद पुलिस को पूरी की पूरी कहानी को अच्छी तरह से बता देता है। और वो बताता है कि मैंने जो रकम थी, यानी कि किडनैप करने के बाद जो उन्होंने फिरौती मांगी थी, वो एक बैंक अकाउंट में भेजी थी। अब इसके बाद जो पुलिस होती है, उनके पास ना तो कोई फ़ोन नंबर से पता लगता है कि भाई वो लोग कहाँ गए, कौन थे, फ़िलहाल कहाँ पर है, उनकी लोकेशन क्या है, और ना ही किसी और चीज़ से। तो इसके बाद वो अपनी उम्मीदें केवल उस बैंक अकाउंट पर टिका कर बैठ जाती हैं, उस पर निगाह गड़ाए रखती हैं और इसी बैंक अकाउंट की वजह से उस फ़्लाइट को वहाँ पर टेक ऑफ़ होने से पहले रोका गया था। क्योंकि उन लोगों ने उस एटीएम कार्ड का यूज़ करके एयरपोर्ट से कुछ सामान खरीदा था और जैसे ही एयरपोर्ट से उस सामान को उस बैंक अकाउंट का यूज़ करके खरीदा गया था, बैंक मैनेजर ने पुलिस को बताया कि भाई इस अकाउंट से अभी अभी एक ट्रांजैक्शन हुई है और जो पुलिस वाले थे उन्होंने एयरपोर्ट वालों के पास कांटेक्ट किया और उनसे पूछा कि भाई यहाँ से कोई फ़्लाइट अभी अभी जाने वाली है या नहीं। एयरपोर्ट वालों ने पुलिस वालों को बताया कि अभी अभी यहाँ से एक फ़्लाइट टेक ऑफ़ करने वाली है जो कि मुंबई को जाएगी। तो पुलिस वालों ने कहा, अगर आप उसको रोक सकते हो तो कृपया उसको रोक दीजिए, हम लोग अभी आते हैं। तो वहाँ पर उस चलती हुई फ़्लाइट को रोका गया। रोकने के बाद इमरान और जितेश को वहाँ से गिरफ्त में ले लिया गया और उसके बाद उन पर उचित कार्रवाई की गई। तो ये थी आज की वीडियो। आप लोगों को जैसी भी लगी हो कमेंट सेक्शन में बता देना। बाकी दोस्तों, वीडियो अच्छी लगती हो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिंदुस्तान।